नमस्कार प्रिय दर्शकों, मैं प्रियंका आप सभी लोगों का स्वागत अभिनंदन करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? दर्शकों, आज इस वीडियो के माध्यम से हम लोग जानेंगे ast grah क्या होते हैं, ast grahon के कैसे परिणाम प्राप्त होते हैं। तो दर्शकों, सूर्य ग्रहों के राजा हैं और सूर्य को सबसे शक्तिशाली ग्रह की संज्ञा भी प्राप्त है। उसका कारण ये है कि सूर्य का तेज होता है, सूर्य का तेज जो है तो सबसे अधिक होता है और वैदिक ज्योतिष में कई महत्वपूर्ण सूत्र बताए गए हैं ast grahon के बारे में। दरअसल कोई भी ग्रह जब सूर्य के अधिक निकट तक चला जाता है तो वो सूर्य के तेज और ओज से प्रभावहीन हो जाता है। ऐसे ग्रह को ast grah कहा जाता है कि जब वो ग्रह शुभ फल नहीं दे पाते हैं, ऐसे ग्रह कुपित ग्रह भी कहलाते हैं और माना जाता है कि इनकी दशा अंतर्दशा में इनका शुभ फल प्राप्त नहीं होता है। सूर्य और चंद्रमा के अलावा बाकी सभी ग्रहों के अस्त होने का दोष लगता है, जिनकी जानकारी हम आपको दे रहे हैं। तो सबसे पहले तो चंद्रमा, तो सबसे पहले तो कोई भी ग्रह अस्त कब होता है, डिग्री वाइज हम जान लेते हैं। तो चंद्रमा जब सूर्य से 12 अंश की दूरी पर आते हैं तो अस्त हो जाते हैं। मंगल 7 अंश पर अस्त हो जाते हैं। बुध 13 अंश पर अस्त हो जाते हैं। बृहस्पति 11 अंश पर अस्त हो जाते हैं। शुक्र 9 अंश पर अस्त हो जाते हैं और शनि 15 अंश पर अस्त हो जाते हैं। यानी अगर कोई भी ग्रह सूर्य की परिधि में इतने अंश तक आ गया तो वो ग्रह अस्त हो जाता है। जैसे शुक्र 8 डिग्री का और सूर्य 14 डिग्री का एक ही भाव में हो तो दोनों सिर्फ 6 डिग्री का अंतर दोनों के बीच में बसता है, तो ऐसे में शुक्र अस्त हो गए। अब ऐसा ग्रह अपने कारक का शुभ फल प्रकट नहीं कर पाता है, जो जिस ग्रह का काम है वो शुभ फल प्रदान नहीं कर पाता है। हालांकि देखा जाए तो बुध सदैव सूर्य के समीप ही रहते हैं, इसलिए कहा गया है कि बुध को 3 डिग्री में ही अस्त मानना चाहिए और 3 डिग्री में जब बुध होते हैं तो अशुभ फल देते हैं या अपना शुभ फल प्रदान नहीं कर सकते हैं। अगर कोई भी ग्रह सूर्य के साथ और उससे 15 डिग्री के फासले पर है तो वो पूर्ण उदित माना जाता है, और अगर फासला सिर्फ 8 डिग्री का है तो वो मध्यम होता है, और अगर फासला 7 डिग्री से कम है तो ऐसा ग्रह बुध को छोड़ करके बुध को छोड़ करके पूर्ण अस्त माना जाता है। ast grah का क्या फल होता है? तो जैसे चंद्रमा, ऐसा सिर्फ अमावस्या के समय में ही होता है। अगर चंद्रमा अस्त हुआ तो जातक को माँ के सुख में कमी विशेष प्राप्त होती है और संपत्ति मिलने में देरी होती है। अगर मंगल अस्त हुआ तो साहस में कमी आती है, आत्मविश्वास की कमी होती है, प्रॉपर्टी में फ़ायदा नहीं होता है और जिस भी धंधे में, जिस भी बिजनेस व्यापार में जाते हैं ऐसे जातक को नुकसान होता है। अगर बुध जन्म कुंडली में अस्त होता है तो इस ग्रह को अस्त होने का वैसे दोष नहीं होगा, फिर भी ये देखा गया है कि अस्त होने के बाद यह ग्रह कोई खास लाभ नहीं दे पाता है। स्किन से रिलेटेड इन्फेक्शन, स्किन प्रॉब्लम और मान सम्मान में विशेष परेशानी देते हैं, मान हानि होती है।
यदि जन्म कुंडली में बृहस्पति अस्त हो जाते हैं तो बृहस्पति के अस्त होने से, क्योंकि बृहस्पति विशेष सुखों को देने वाले, मान सम्मान हर प्रकार के सुखों को देने वाले ग्रह हैं, तो बृहस्पति के अस्त होने पर चरित्र पर लांछन लगते हैं। ऐसा व्यक्ति स्वयं को सदैव सच्चा साबित करने में लगा रहता है। ज्ञानी होने के बाद भी ऐसे व्यक्ति को बहुत अच्छी पोजीशन नहीं मिलती है, बहुत उच्च पद, पद प्राप्त नहीं हो पाता है। जन्म कुंडली में यदि शुक्र ग्रह अस्त हैं तो ऐसे में कोई भी काम पूरा होने में बहुत ज़्यादा परेशानी आती है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है। पत्नी के सुख में कमी होती है, विवाह होने में भी बहुत ज़्यादा देरी होती है और ऐसा व्यक्ति कहें तो बहुत ज़्यादा लंपटबाज भी होता है और इसके साथ साथ घर परिवार का माहौल भी ऐसे लोगों का बहुत अच्छा नहीं होता है। शनि यदि जन्म कुंडली में अस्त हों तो ऐसे में सरकारी कार्यों में अगर गवर्नमेंट जॉब की तलाश करते हैं तो गवर्नमेंट जॉब मिलने में प्रॉब्लम आती है। अगर आप गवर्नमेंट सेक्टर में हैं तो उसको करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है, जितना पैसा आता है उससे अधिक चला जाता है। सदैव ही सम्मान की कमी महसूस होती है, चाहे आपसे कोई कितना भी बेहतरीन आ, काम आप किसी से कितना भी ज़्यादा बेहतरीन कर लें, लेकिन आपको अपने मान में कमी दिखेगी। लेकिन अक्सर लोगों का ये प्रश्न होता है कि क्या ast grah भी शुभ फल देते हैं? ast grah हमेशा अशुभ फल ही देते हैं या कुछ अच्छा भी फल देते हैं? तो हाँ, बिल्कुल रिसर्च कहता है कि अगर जातक की कुंडली में, किसी भी जातक की कुंडली में छठे, आठवें और बारहवें भाव में कोई भी ग्रह यदि अस्त हो तो जातक को शुभ परिणाम मिलते हैं। लेकिन मैटर करता है प्लेसमेंट, यानी कि वो प्रभावहीन होकर के भी उस भाव के अशुभ फल को प्रकट नहीं करता है। जैसे कि मान लीजिए अगर जन्म कुंडली में बृहस्पति शुभ भाव के स्वामी हो और अस्त हो तो वो अपने कारक यानी पुत्र, धन, स्वर्ण प्राप्ति, ज्ञान, शिक्षा, संतान, इन सभी चीज़ों में समस्या देंगे। और वही बृहस्पति यदि अशुभ भाव के स्वामी होकर के अस्त हुए हैं तो जातक को उस भाव के अशुभ परिणाम नहीं देंगे। जिस भाव में वो हैं उस भाव के अशुभ परिणाम को नहीं दे पाएंगे क्योंकि वो बलहीन हैं। जातक को आसानी से उस भाव से जुड़ी अच्छी चीजें मिलने लगेंगी। एक तरह से देखा जाए तो यह विपरीत राजयोग जैसा भी फल होता है। तो दर्शकों, कुछ इस प्रकार से फल प्राप्त होते हैं ग्रहों के अस्त होने से। तो आपकी जन्म कुंडली में कौन सा ग्रह अस्त है और किस स्थान पर अस्त है, वो आपको शुभ परिणाम दे रहे हैं या अशुभ परिणाम दे रहे हैं, जानने के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए प्यार भरा नमस्कार।